आईए, सिमी जी, सिमी जी बताइए आप किस से दोस्ती करेगी और क्यूं? क्या खूब टॉपिक आपने चूज के अनिल जी, मान गये बढ़िया इस बाद तो मैंने सोचा के एक बहुत बढ़िया टॉपिक है यह अब इस बाद तो मैंने सोचा है के दोस्ती करोंगी तो दिपांग्शु से ही करोंगी और पुछे क्यूं? देखेंक आपका एसिस्टेंट आपके बगल में बेठा है। हमेशा शो में और दो दिन पहले दिपांग्शु ने करा चा क्बहर तो आ जो बजा बजाओ बिपांग्शु को अमिượng अमितनीए पच्छन साम के एक डालोग था लाई रहा है लाइन वही से शूरू होता है तो वैसे पॉसलीं पोसिबलат और दीपांशू से दोस्ति करने से ही। मैं तो मैंने दोस्ति करऊंगा कि अब बहुत ही बढ़िया आइडिया बहुत बढ़िया आपका सीमी जी लेकिन कभी आपने इसके साइड इफेक्ट सोचे कि अगर आप दिपांशु से दोस्ती करके आप यह चाहती कि मैं लाइन में सबसे आगे रहा हूं सबसे पहले मेरा बीगुल बज़े लेकिन उनके साथ कोई कोईंकर बेटा है तो बड़ा स्मार्ट चालाख है अगर वह बुरा मान जया तो पता जला आपको बीगुल बज़ेने का मोगई नहीं बिल रहा है और उसके बाद भी सोचो बीगुल बजने के बाद भी अगर आपने कॉल देना शुरू किया और मैं यह बोले मैंने मतलब क आपकी कोली नहीं गई तो। तब क्या होगा सोचना पड़ेगा। इतना सोच नहीं सकती है. मुझे दोस्ती करना था, मतलब का दोस्ती करना था, उतना सोचा थैं अर दिपांग्शु को थोड़ी से सोच बढ़ाओ, सोचौ के किससे करनी चीड़े। आपके साथ मतलब कि दोस्ति कर ने उनके कोई कोई कर से कर लो ना किसी से भी उसके दिपांशू के ने बूब प्राइम शो में आप और दिपांशू यह तो बैठते हैं तो आप ही सेगे अरे तो वही तो बोल रहा हूं आपकी दोस्ति बहुत बढ़िया आइडिया बहुत ही बढ़िया